शांति देवी बुढ़ापे में अकेले ही अपना जीवन एक घर में बिता रही थी। बहुत पहले ही उसके बच्चों ने उसका साथ छोड़ दिया था, जिस वजह से शांति देवी अकेले ही जैसे तैसे अपना गुजर बसर कर रही थी। ऐसे ही रात को शांति चूल्हे पर खाना बना रही थी, तभी उसकी पड़ोसन मीना वहाँ आती है। काकी, आपको मेरी मदद चाहिए क्या? मैं देख रही हूँ बुढ़ापे में आपको अकेले बहुत संघर्ष करना पड़ता है। लाओ, मैं आपका खाना बना देती हूँ। अरे नहीं नहीं बेटा, ये काम कोई एक दिन का तो है नहीं जो तू मेरी मदद कर देगी। खाना तो रोज बनेगा घर में, और तू रोज थोड़ी ना मेरी मदद कर पाएगी। अरे काकी, आप चिंता क्यों करती हो? आप मुझे बस एक बार आवाज़ लगा दिया करो, मैं आपका सारा काम कर दूँगी। बेटा, अभी इन बूढ़ी हड्डियों में बहुत ताकत है। जितना काम तुम जैसे नौजवान नहीं कर सकते हो, उतना काम मैं एक बार में कर सकती हूँ। वो तो है काकी, पुराने जमाने के लोगों की बात ही अलग है, लेकिन आपको इस तरह से काम करता देख मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं सोचती हूँ कि मैं आपकी मदद कर दूँ, पर आप हैं कि मुझे मदद करने का मौका ही नहीं देती हो। कोई बात नहीं बेटा, तुमने मुझे मदद के लिए पूछा, उसके लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी तुम मेरी चिंता मत करो, मैं अकेले सब कर सकती हूँ। जब मुझे मेरी औलाद ने छोड़ दिया तो मैं किसी और का क्या ही भरोसा करूँ। ऐसा नहीं है काकी, अगर आपकी औलाद ने आपका साथ छोड़ दिया है तो आपका कोई नहीं है, हम लोग हैं ना। जब भी आपको हमारी मदद चाहिए हो आप बस एक बार आवाज़ लगा देना। थोड़ी देर में मीना वहाँ से चली जाती है। ऐसे ही अगली सुबह शांति लकड़ी लेने जंगल जा रही थी। तभी रास्ते में मीना का पति विजय शांति से कहता है,
अरे काकी, कहाँ जा रही हो तुम?
कहीं नहीं बेटा, बस जंगल की ओर जा रही हूँ लकड़ी लेने।
एक बार मुझे या मीना को आवाज़ लगा दी होती। हम दोनों तुम्हारी मदद करने के लिए एक पैर पर खड़े रहते हैं।
बेटा, तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन तुम्हारी खुद की भी कोई घर गृहस्थी है, तुम उस पर ध्यान दो। वैसे भी ये रोज का है, आखिर कब तक मैं तुम्हें परेशान करूँगी।
अरे काकी, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है? मैं तो चाहता हूँ कि हमें आपकी मदद करने का सौभाग्य मिले, लेकिन आप हैं कि
बेटा, अगर सच में तुम किसी की मदद करना चाहते हो तो अपने माता पिता की मदद करो। तुमने भी तो अपने माता पिता को खुद से अलग रख रखा है।
ऐसी बात नहीं है काकी। लगता है आप मुझे गलत समझ रही हो। मैंने अपने माता पिता को नहीं छोड़ा, बल्कि मेरे माता पिता हमेशा मेरी पत्नी को परेशान करते थे, इसीलिए मैंने उनको छोड़ दिया।
बात तो वही है ना बेटा, रिश्तों को छोड़ना बहुत आसान है, लेकिन उन्हीं रिश्तों को साथ लेकर चलना और निभाना बहुत मुश्किल है। तुम बच्चे भी तो अपने माता पिता को बचपन में ना जाने कितना परेशान किए हो, लेकिन हम माँ बाप ने तो कभी अपने बच्चों को नहीं छोड़ा।
आपकी बात बिल्कुल सही है काकी। मैं चाहता हूँ कि मैं आपकी मदद करके ही अपने कर्मों का पश्चाताप कर लूँ।
अगर सच में पश्चाताप करना चाहते हो तो अपने माता पिता के पास जाओ और उनसे माफ़ी मांगो और उन्हें हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ रखो। यही तुम्हारे जीवन का असली पश्चाताप होगा।
ठीक है काकी, जैसा आपको सही लगे। मैं चलता हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। बाकी कोई मदद चाहिए होगी तो एक बार मुझे और मीना को आवाज़ लगा देना, क्योंकि आप भी मेरे माँ समान हो।
शांति की बात सुनकर विजय का मुँह बन जाता है और वो गुस्से में अपने घर आता है। घर आकर अपनी पत्नी से कहता है,
बुढ़िया को कितना भी बेवकूफ़ बनाने की सोच लो, लेकिन ये बुढ़िया बहुत तेज है। जल्दी किसी की बातों में नहीं आती है।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैंने भी बहुत कोशिश की, लेकिन ये बुढ़िया है कि अपने आप को बीस साल की जवान लड़की समझती है। लेकिन कोई बात नहीं, हम इसके दिल में ऐसी जगह बना लेंगे जिससे आज नहीं कल तो इसके मर जाने के बाद इसकी प्रॉपर्टी हमारी ही होगी।
तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। मैं भी इसी कोशिश में लगा हुआ हूँ।
मीना और विजय दोनों बहुत मतलबी थे। दोनों शांति को बेवकूफ़ बनाना चाहते थे, लेकिन शांति उनकी बातों में आती ही नहीं। शांति जंगल से लकड़ियाँ लेकर घर आ रही थी, तभी रास्ते में उसे एक टोकरी दिखाई देती है। उस टोकरी में थोड़ी सी भिंडी रखी हुई थी। भिंडी देखकर शांति मन ही मन कहती है, लगता है कि कोई अपनी भिंडी भूल गया है। एक काम करती हूँ, थोड़ी देर यहीं इंतज़ार कर लेती हूँ, जब तक यहाँ इसका मालिक नहीं आ जाता। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद भी कोई नहीं आता। अंत में शांति वो भिंडी उठाकर अपने घर आ जाती है। शांति सोचती है कि क्यों ना आज भिंडी की सब्ज़ी बनाई जाए। जैसे ही शांति भिंडी की सब्जियों को एक थाली में रखती है, वो भिंडी यहाँ से वहाँ हवा में उड़ने लगती है। ये देखकर शांति घबरा जाती है। अरे ये क्या? ये भिंडी अपने आप हवा में कैसे उड़ने लगी? मुझे तो बहुत डर लग रहा है। मैंने यहाँ लाकर कोई गलती तो नहीं कर दी। नहीं नहीं, शांति तुमने कोई गलती नहीं की है, बल्कि हम तो एक जादुई भिंडी हैं। तो बताओ हम तुम्हारी कौन सी इच्छा पूरी कर सकते हैं? अब से हम हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे और तुम्हारी मदद करेंगे। क्या सच में ऐसा है कि तुम मेरी मदद करोगे? हाँ हाँ, हम हमेशा तुम्हारी मदद करेंगे। जल्दी बताओ अभी हम तुम्हारी कौन सी इच्छा पूरी करें? अब मैं बूढ़ी हो चुकी हूँ, मुझसे घर का काम नहीं हो पाता, तो क्या तुम मेरे घर का सारा काम कर दोगे? तुम कहो तो तुम्हारे लिए खाना भी बना दे। हाँ हाँ, मेरे लिए खाना भी बना दो, बहुत दिनों से मैंने कुछ अच्छा नहीं खाया।
जादुई_भिंडी अपनी जादुई शक्तियों से शांति के घर का सारा काम कर देते हैं। साथ ही शांति के लिए बढ़िया बढ़िया खाना भी बना देते हैं। शांति बहुत खुश थी और वो पेट भर कर खाना खाकर सो जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। धीरे धीरे शांति के घर में उसकी जरूरत का सारा सामान आ जाता है, जैसे टीवी, एसी, सोफा। ये सब देखकर विजय और मीना दोनों को ये बात हजम नहीं होती है।
इस बुढ़िया के घर में तो कोई भी कमाने वाला नहीं है, फिर कहाँ से इसके घर में एक टीवी, सोफा और ये सब आ गया है?
वही तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा, आखिर इतना सारा सामान आया कहाँ से? ये बुढ़िया तो अकेली रहती है। अरे इसके बच्चे भी इसे पूछते नहीं है फिर ये सब।
एक काम करता हूँ, आज रात को ही पता लगाने की कोशिश करता हूँ कि आखिर माजरा क्या है।
ऐसे ही रात को शांति बहुत ज्यादा थकी हुई थी। वो जादुई_भिंडी से कहकर अपने हाथ पैरों की मालिश करवाने लगती है। जादुई_भिंडी अपनी जादुई शक्तियों से शांति की खूब सेवा पानी कर रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ विजय खिड़की से ये सारा नजारा देख रहा था। ये सब देखकर विजय की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और वो भागता हुआ अपनी पत्नी के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है। अच्छा, तो ये बात है। अब तो कैसे भी हमें वो जादुई_भिंडी चोरी करके अपने पास लानी होगी, क्योंकि वो भिंडी बहुत मददगार है, आगे जाकर हमारी मदद भी करेगी।
तुम बिल्कुल सही कह रही हो मीना, मैं इसी मौके की फिराक में हूं कि कब वो बुढ़िया घर से बाहर जाए और मैं सारी की सारी भिंडी चोरी करके घर में ले आऊं।
विजय और मीना दोनों अच्छाई का मुखौटा पहने हुए शांति से उसकी सारी चीज छीनना चाहते थे। ऐसे ही एक सुबह शांति किसी काम से बाहर जाती है। इसी बीच विजय और मीना दोनों मिलकर शांति के घर में घुस जाते हैं और यहाँ वहां जादुई_भिंडी ढूंढने लगते हैं, लेकिन उनको कहीं भी जादुई_भिंडी मिल नहीं रही थी।
ओ जादुई_भिंडी कहाँ है? कहाँ है तू? देख तेरा मालिक तुझे लेने आया है। अरे कहाँ मर गई? अरे देख तेरा मालिक आया है, चुपचाप बाहर आ।
अरे कहीं वो बुढ़िया भिंडी को अपने साथ लेकर तो नहीं घूमती ना? हे भगवान, कहाँ है ये भिंडी? उसके बार बार चिल्लाने के बाद जादुई_भिंडी उनके सामने आ जाती है। लो आ गए हम, बोलो क्या काम है?
अब तो तू हमारी गुलाम है, अब से तू हमेशा हमारे साथ रहेगी और हमारी इच्छाओं को पूरा करेगी, समझी?
<laughs> बड़े नादान हो तुम दोनों। तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी इन बातों से मैं डर जाऊंगी और तुम्हारे साथ चली जाऊंगी? ऐसा कभी नहीं होगा। अभी तुम्हें मेरी शक्ति का अंदाजा नहीं है। तुम दोनों मामूली से इंसान हो और मैं एक जादुई_भिंडी हूँ और मैं अच्छे लोगों की मदद करती हूँ, न कि तुम जैसे लालची और स्वार्थी लोगों की। देख, चुपचाप हमारे साथ हमारे घर चल, वो बुढ़िया आती ही होगी और हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। तभी वो जादुई_भिंडी अपनी जादुई शक्तियों से बहुत तेज रोशनी प्रकट करने लगती है। तेज रोशनी की वजह से मीना और विजय दोनों की आंखें बंद हो रही थी। उसके बाद जादुई_भिंडी एक रस्सी से दोनों पति पत्नी को बांध देती है और उनको हवा में उड़ाने लगती है। वो दोनों बहुत बुरी तरह से डर जाते हैं और हाथ जोड़कर भिंडी से माफी मांगने लगते हैं।
भगवान के लिए हमें माफ़ कर दो। हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। हम दोनों वादा करते हैं कि अब हम किसी को परेशान नहीं करेंगे और ना ही कभी लालच करेंगे, लेकिन भगवान के लिए हमें छोड़ दो।
नहीं नहीं, अभी तो मैं तुम्हारी अच्छे से मदद करूँगी। जादुई_भिंडी उन दोनों को हवा में उछाल कर ज़मीन पर पटक देती है, जिससे उन दोनों की कमर में बहुत तेज चोट लग जाती है। तभी वहाँ पर शांति आ जाती है और ये सारा मंजर देखकर शांति हैरान हो जाती है और वो समझ जाती है कि ज़रूर इसके पीछे मीना और विजय का लालच है।
काकी, अपनी जादुई_भिंडी को बोलो कि हमें माफ़ कर दे, हम दोबारा कभी तुम्हें परेशान नहीं करेंगे। बस हमें एक बार सुधरने का मौका मिल जाए।
तुम दोनों तो हमेशा मेरी मदद करना चाहते थे ना, फिर ये सब क्या है? सही कहा है किसी ने, बिना मतलब के कोई किसी की मदद नहीं करता। हर मतलब के पीछे इंसान का स्वार्थ छुपा होता है और आज ये तुमने साबित कर दिया। और एक बात हमेशा याद रखना कि हम लोग हमेशा शांति की मदद करेंगे, क्योंकि हम एक मददगार भिंडी है और हम अच्छे लोगों की ही मदद करते हैं, ना कि तुम जैसे लोगों की। आज तो हम तुम्हें छोड़ रहे हैं, लेकिन आज के बाद तुमने कभी दोबारा शांति को या किसी और को परेशान करने का सोचा तो याद रखना, हमसे बुरा कोई नहीं होगा। नहीं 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 नहीं, हम दोनों वादा करते हैं, अब हम कभी किसी को परेशान नहीं करेंगे। हमें समझ में आ गया है कि बुरे कर्म का नतीजा हमेशा बुरा होता है। इस तरह से विजय और मीना को सबक मिल जाता है। ये दोनों अपने घर चले जाते हैं। उसके बाद शांति हमेशा अपनी मददगार भिंडी के साथ हँसी खुशी आगे बढ़ती है।